काजगन जन्पत के सदर कोतवाली छेतर के क्रिश्यन नर्सिंग इंस्टिट्यूट में अध्यंतर एन्म की छात्रा को बंदग बनाकर तीन दिन तक हवस का शिकार बनाने वाला मामला प्रकाश में आया है। आप भी देखिए क्या है पूरा मामला। दरसल हिरानी की बात ये है कि दुशकर्म करने वाला कोई और नहीं बलकी क्रिश्यन नर्सिंग इंस्टिट का कैशियर बाबू बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस ने स्पी के आदेश पर आरोपी दुशकर्मी के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है। और आरोपी की तलाश में जुटी हुई। आपको बता दें कि एटा जिले के मरहरा थाना छेत्र के गाउं की रहने वाली पीडित छात्रा शहर के नदरेगेट इस्थित क्रिश्यन मिशन अस्पताल में एन्म की पढ़ाई कर रही है। आरोप है कि उसकी कुछ दिन पूर्व बुखार आने की वज़े से तबियत खराब हो गई। जिसके बाद पीडिता दवाई लेने ओपीडी में गई। पीडिता के मताबिक ओपीडी में उसे अस्पताल में ही कैशिर का काम करने वाला अनुपम दीपदास मिला। आरोप है कि अनुपम ने पीडिता को मेडिकल स्टोर में पिछली दरवाजे से अंदर बुलाया और उसे एक पाउडर पीने को दिया और कहा कि इससे उसका बुखार उतर जाएगा। पाउडर पीने के बाद पीडिता बेहोश हो गई और जब उसे होश आया तो वह कमरे में बन थी। पीडिता के आरोप के मताबिक आरोपी अनुपम ने पीडिता को नशीला पदार्थ खिला कर उसके साथ दुशकर्म किया। और उसे आगरा के वाटर वरक्स इलाके में एक फ्लैट में बंदख बना कर रखा और तीन दिन तक दुशकर्म किया। तीसरे दिन होश आने पर पीडिता जैसे तैसे उसके चुंगल से भाग निकली। और बाहर आकर किसी रहगीर के फोन से मामले की जानकारी अपने परीजनों बुदी। जानकारी के बाद परीजन आगरा पहुँचे और पीडिता को लेकर काजगंच सदर को तवाली आये और नामजद आरोपी के खिलाफ तहरीर दी। पीडिता की तहरीर पर पुलिस ने आरोपी के विरुद मामला दर्जकर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। वहीं SP, BBGTS मूर्ती ने बताया कि पीडिता तहरीर के आधार पर ततकाल मुकदमा लिखवाया गया है। इस मामले में आवश्यक वैधानी कारवाही की जा रही है, इस संधर्म में एक गंभीर पहलू पर विवेचना की जा रही है। इस प्रकरन को संग्या में लेते हुए कल शाम को वादी जो है वो हमारे कासगन तानाय पर अपनी तहरीर लेके आयती, तहरीर के आधार पर आमने तुरंत मुकदमा लिखवाया और आवश्यक वैधानी कारवाही की जा रही है, प्रकरन के संबंदित हरे गंभीर पहलू का पहलू का विवेचना की जा रही है और विवेचना प्रचलित है